हेलो दोस्तों, वेलकम टू मैं चैनल गेमिंग टेग, मैं हूँ जिट्टी और आज आपके साथ बात करने वाला हूँ एक माउस पैट के बारे में जो मैंने हाली में एमाजोन से करिदा है, तो आए स्टार्ट करते हूँ दोस्तों, आज मैं आपके साथ बात करने वाला हूँ एक माउस पैट के बारे में जो की रेड़ियर की तरफ से आता है, जिसका नाम है रेड़ियर MP80, मैंने एक्सेल साइज करीता है, इसको आप में स्मॉल और मिडियम साइज में भी खरीच सकते हैं, इसका जो डाइमेंशन आपको दिखने को मिल जाएगा, आप देख साथे कि 800 x 300 x 3 mm है, जो इसका स्मॉल साइज आता है, उससे बहुत ही छोटा है, इसका साइज इतना बड़ा है कि आपको इसमें से, इसमें एक गेमिंग जो कीबोड आता है, बड़ा बड़ा कीबोड, एक गेमिंग माउस और एक इसका जो प्राइज मुझको मिला है, 580 रूपीज का मिला है और इसका जो स्मॉल वरियंट है वो आपको 280 के आसपास मिल जाएगा, मैंने जो इसमें माउस पेट खरेजा है, यह कॉंट्रोल टाइप का नहीं है, यह स्पीड टाइप का है, क्योंकि मुझे गेमिंग के साची आपको नहीं मिलेगा, तो मुझे गेमिंग के लिए चाहिए था, इसलिए मुझे फास माउस मुभमेंट के लिए, इक स्पीड टाइप का माउस पेट चाहिए था, तो इसलिए मैंने डिय है जाई यह स्पीड टाइप खरेजा है, तो आप फिर आये दोस्तों, इस ग आप देख सकते हैं यहाँ पर एक G logo दिया है शायद यह गेमिंग के लिए होगा और इसका quality बहुत ही अच्छा है दोस्तों मैंने इसका speed type लिया है क्योंकि मुझे आप चाहे तो इसका control type भी ले सकते हैं अगर किसी photoshop और किसी software में रिडिंग के काम करना है तो आप इसका control type ले सकते हैं जिसमें आपको माउच मूव्मेंट ज्यादा दिखने को नहीं मिलेगा उसमें थोरा सा राफ टेक्स्टाइर अपको देखने को मिल जएगा यह बहुती स्मूथ टेक्ट्च्टार है मैंने इसको गेमिंग के लिए लिया है तो इसमें आपको माउच मूव्मेंट बहुत फास्ट मिलेगा अब देख सकते हैं का'd बहुत ही अच्छा है इसका देख लीजे अब इसका साइड आप देख सकते हैं इसको पुरा सिला ही किया गया है तो इसका यो जो harapivel a क الرंट है आपको बहुत ही अच्छा मिलन भाला है अगर आप को वीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा दोस्तों के साथ सेयर कीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पे नए है तो चैनल को ज़रूद सब्सक्राइब कीजिएगा अगर आपको ये गेमिक माउस पेट खरिदना है तो इसका बेस बाइ लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा तो फिट चलिए दोस्तों आज के लिए इतना ही गुट बाई टाटा जैहिन वन्यमातरम